नमस्कार साथियों, uttar pradesh ke gaziabad में एक थाना पड़ता है टीला मोड़। टीला मोड़ थाने में एक बेहद गरीब घर से आने वाली पंद्रह वर्षीय बच्ची, जिसकी मां घरों में खाना बनाती थी, पिता डेढ़ वर्ष पहले गुजर गए थे। गरीबी के कारण जीना उनका दुश्वार था। इतना गरीब परिवार था कि लोगों के घर में झाड़ू पोछा बर्तन करके उनकी जिंदगी चल रही थी और दो लड़कों ने उस पंद्रह वर्षीय लड़की को एक जगह ले जा करके बुलाया, उसको नशीली दवाई पिलाई और उसके साथ में गैंगरेप किया, जिसके बाद उसको दस टाँके लगाने पड़े। वो घर जाती है, घर में पूरा परिवार उस दर्दनाक स्थिति से जूझ रहा था, लेकिन उनकी स्थिति इतनी अ, डरी सहमी अवस्था में थे वो लोग कि थाने जाने से भी डर रहे थे। पूरा मामला का वाकई हैरान करने वाला है। तो साथियों, ऐसा है हमारे देश में कहने को तो विकास हो रहा है, लेकिन मानसिक जो लोगों का स्तर है ऐसा लगता है कि गिरता चला जा रहा है। सभी का नहीं, लेकिन कुछ ऐसे लोग हैं जो कि बेहद निंदनीय, बेहद गलत काम करने से भी पीछे नहीं हट रहे हैं। सबसे ज़्यादा खराब स्थिति महिलाओं की है, लड़कियों की है। कोई भी कहीं भी उनको देखता है तो सबसे पहले उनके साथ में गलत करने की सोच अब आगे चल रही है। uttar pradesh की ये घटना छोड़िए, एक बिहार में मुजफ्फरपुर में एक घटना हुई जिसमें दो सौ से ज़्यादा लड़कियों को नौकरी देने के नाम पर उनका रेप किया गया, बलात्कार किया गया, तीन चार महीने तक कमरों में बंद रखा गया। बाद में पुलिस ने जब वहां पे अ, छापा मारा, कार्रवाई की, तो वहां से लड़कियां, लड़कियों को आज़ाद किया गया। वो भी घटना सुनाएंगे आपको। लेकिन साथियों, अभी हम जो घटना अ, डिस्कस करने जा रहे हैं वो uttar pradesh ke gaziabad से है। ग्यारह जून को टीला मोड़ थाना पड़ता है गाजियाबाद में, वहां पर एक किराए के मकान में रहती थी एक महिला, जिसका, जिसके पति का देहांत हो गया था डेढ़ वर्ष पहले। घर में स्थिति काफी बिगड़ चुकी थी, तो महिला ने सोचा चलो घर में कुछ काम कर लेते हैं। तो सबके घरों में जाकर झाड़ू पोछा बर्तन करने लगी। उसकी पंद्रह वर्षीय एक बच्ची थी, वो भी अपने माँ के साथ जाया आया करती थी। उन्हीं किन्हीं घरों में जाने के दौरान, अ, उस लड़की को मोहित और सारिक नाम के दो शख्स देखते हैं और उसके साथ में जो मोहित और सारिक थे उनके साथ में जाहिद, जावेद, मुरसलीन, इन लोगों का नाम भी सामने आया है। इन्होंने, इनको भी पुलिस ने गिरफ्तार किया गया है। तो ये लोग क्या करते हैं, प्लान बनाते हैं कि इस लड़की का रेप किया जाए। दरअसल उसके, अ, पिता थे नहीं और माता थी, वो भी बेहद गरीब घर से थी। तो ऐसा उन्होंने निशाना बनाया जो कि, अ, बेहद दयनीय स्थिति, पंद्रह वर्षीय लड़की और उनकी स्थिति भी बहुत खराब, तो उन्होंने उसको निशाना बनाया। अब उन्होंने एक फोन किया उस लड़के के पास, उसको फोन ले लिया, फोन नंबर, और उसके बाद में फोन करते हैं। मोहित नाम का लड़का होता है जो उस लड़की के पास फोन करता है कि तुम्हारी माँ की तबीयत बहुत खराब है, जल्दी से शालीमार गार्डन के फ्लैट में आ जाओ, फला फला फ्लैट में।
उसकी माँ चूँकि खाना बनाने सबके घर में जाया ही करती थी, तो लड़की पंद्रह वर्षीय जो थी उसकी इतनी सोच कहाँ, उसने सोचा शायद माँ की तबीयत ज़्यादा बिगड़ गई और वो डरी सहमी और अपनी माँ की चिंता में पड़ जाती है और जहाँ पे वो बुलाते हैं उस फ्लैट में चली जाती है। शालीमार गार्डन में वो फ्लैट होता है गाजियाबाद में ही। उस फ्लैट में जब वो जाती है तो वहाँ पे मोहित और सारिक उसको मिलते हैं। वो उनसे कहती है माँ कहाँ है? तो वो लोग कहते हैं कि माँ अभी डॉक्टर के पास गई है, तुम यहाँ बैठो, अभी आ रही है, तुम्हारी माँ की तबीयत बहुत खराब। बैठ जाती है तो उसको पीने के लिए वो रेडबुल ड्रिंक देते हैं। रेडबुल ड्रिंक में उन्होंने कुछ नशीली दवाई मिला रखी थी। तो रेडबुल जब ड्रिंक वो पीती है, वो समझ नहीं पाती इसमें क्या है। वो तो समझ रही थी कि ये लोग तो कोई भले लोग हैं जो जो हमारी मदद कर रहे हैं मेरी और मेरी माँ की। वो बेहोश हो जाती है। बेहोशी की अवस्था में सारिक और मोहित दोनों उसके साथ में रेप करते हैं। भयंकर ब्लीडिंग होने लगती है, उसके प्राइवेट पार्ट से बहुत ज़्यादा खून निकलने लगता है और वो लोग रुकते नहीं, रेप करते रहते हैं बारी बारी से। और आप समझ लीजिए जब डॉक्टर के पास उसको ले जाया गया तो उसको दस टाँके लगाने पड़े। उसके बाद में उसके जब <clears throat> बेहोशी की अवस्था हटती है तो वो कहती, वो रोती है, परेशान होती है, चिल्लाती है। मोहित और सारिक उसको धमकी देकर कि अगर तुमने कहीं बताने की कोशिश की तो तुम्हें और तुम्हारी माँ को खत्म कर देंगे, और वहां से चले जाते हैं। उसी अवस्था में वो लड़की घर जाती है, अपने अपनी माँ को सारी बात बताती है। माँ जब सुनती है ये बात कि मोहित मोहित को वो भी जानती थी क्योंकि उनके घर में जाना आना होता था, बर्तन वर्तन धोने और काम करती थी, तो वो चुप रह जाती है। वो डर जाती है कि आखिर हम बताएं तो बताएं किससे, और उनकी ऐसी स्थिति भी नहीं होती है कि वो जाके कोई कार्रवाई कर सके। बताते हैं किसी डॉक्टर को दिखाया और डॉक्टर जो होता है वो भी आ, उसकी भूमिका की भी जांच की जा रही है। डॉक्टर ने वो सूचना पुलिस को नहीं दी, उसका इलाज कर दिया। अब उसने क्यों किया, कैसे किया, सामाजिक स्थिति की वजह से भी हो सकता है कर दिया हो कि लड़की की बात है छुप जाए, वो भी पुलिस जांच कर रही है। तो एसीपी होते हैं शालीमार गार्डन के सिद्धार्थ गौतम, उन्होंने कई लोगों को हिरासत में लिया है। मोहित, सारिक, मुरसलीन, जाहिद और जावेद, इतने लोगों को उन्होंने गिरफ्तार किया है इस केस में और मामले की जांच चल रही है। तो बेहद निंदनीय चीज उस लड़के के साथ में जिसकी उम्र मात्र पंद्रह वर्ष होती है। तो ऐसा हमारे देश का माहौल है, हमको कोशिश करनी चाहिए कि माहौल कुछ सही हो, महिलाएं और बच्चे और जो लड़कियां हैं वो निर्भय रूप से, निर्भीक रूप से कहीं भी आ जा सकें। तो बेहद निंदनीय यह घटना थी। आपका इस बारे में क्या कहना है कमेंट जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक भी करें। Thank you.